RAS STUDY ACADEMY YouTube channel में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
फर्स्ट क्वेश्चन है, लाडली बहना योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? उत्तर होगा ऑप्शन सी वाला, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। इस योजना का उद्देश्य क्या है? इसके तहत गरीब बहनों को प्रति माह एक हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। अगला सवाल है, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया है राजस्थान सरकार ने। और इसका उद्देश्य क्या है? इससे शहरी क्षेत्र में निवास करने वाले परिवारों को जीवन यापन करने में मदद मिलेगी। अगला सवाल, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया है छत्तीसगढ़ सरकार ने। और इस योजना को शुरू करने का उद्देश्य क्या है? इस योजना का मुख्य उद्देश्य प्रदेश में भूमिहीन कृषि कार्य करने वाले नागरिकों को आर्थिक सहायता प्रदान करना है। इसके तहत 12 लाख भूमिहीन मजदूरों को 6000 रुपये दिए जाएंगे इस योजना के तहत। अगला सवाल है, मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने। और इस योजना, योजना को शुरू करने का उद्देश्य क्या है? विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे छात्रों को मुफ्त कोचिंग उपलब्ध कराना। अगला सवाल, कौशल्या मातृत्व योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है छत्तीसगढ़ सरकार ने। और शुरू करने का उद्देश्य क्या है? देखिएगा, इसके तहत अब राज्य में दूसरी पुत्री के जन्म पर पाँच हजार रुपये की राशि दी जाएगी। अगला सवाल है, परेश शिक्षालय परियोजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है पश्चिम बंगाल की सरकार ने, पश्चिम बंगाल सरकार ने, है ना। और इस योजना को शुरू करने का उद्देश्य है, इसके तहत प्राइमरी छात्रों को खुले में पढ़ाया जाएगा परेश शिक्षालय परियोजना के तहत। अगला सवाल है, हिम प्रहरी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया है उत्तराखंड राज्य सरकार ने। और इस योजना को शुरू करने का उद्देश्य, यह योजना पूर्व सैनिकों और युवाओं के लिए, जिसका उद्देश्य लोगों के पलायन को रोकना है। अगला सवाल है, माँ की रसोई योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम में पूछा गया था। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा यह योजना शुरू की गई। नाम से भी आपको समझ में आ रहा होगा कि इन योजनाओं का क्या उद्देश्य है। देखिए, गरीबों और निराश्रितों के लिए पाँच, पाँच रुपये में भोजन उपलब्ध कराने के लिए। अगला सवाल है, घर पर पोषण योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? सही जवाब होगा ऑप्शन बी वाला, ओडिशा सरकार द्वारा घर पर पोषण योजना शुरू की गई। और उद्देश्य इसका, अविकसित और कमजोर विकास वाले बच्चों एवं एनीमिया से पीड़ित गर्भवती महिलाओं को घर घर जाकर भोजन की उपलब्धता, अ, सुनिश्चित करने हेतु यह योजना शुरू की गई। अगला सवाल है, जन स्वपदन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है कर्नाटक सरकार ने और इस योजना को शुरू करने का उद्देश्य है जनता के शिकायतों के निवारण हेतु। चलिए अगला सवाल है, चारा बिजाई योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम में आ चुका है। आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, हरियाणा सरकार। चारा बिजाई योजना, इसका उद्देश्य था, इस योजना का मुख्य उद्देश्य गौशालाओं की गौशालाओं को खेती और चारे की आपूर्ति करने वाले किसानों को दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ की वित्तीय सहायता प्रदान करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, जनसेवक योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया है कर्नाटक सरकार ने। इस योजना का उद्देश्य है सरकारी सेवाओं को नागरिकों के दरवाजे तक लाने के लिए। अगला सवाल है, वतन प्रेम योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है गुजरात सरकार ने। इस योजना का उद्देश्य, इसके तहत गुजराती 60% का धनराशि देकर पसंद के परियोजनाएं और एजेंसियों को ले सकेंगे। अगला सवाल है, दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया है उत्तराखंड सरकार ने। और इस योजना को शुरू करने का उद्देश्य राज्य में दूध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए साथ ही 500 दूध बिक्री केंद्र खोलना। अगला सवाल, गो ग्रीन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? शुरू किया गया है इसे गुजरात राज्य सरकार के द्वारा। गो ग्रीन योजना, इसका उद्देश्य है औद्योगिक कर्मचारियों को बैटरी चालित दो पहिया वाहनों की खरीद पर छूट प्रदान करना। अगला सवाल, सहाय योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया है झारखंड सरकार ने। और इस योजना का उद्देश्य माओवादी प्रभावित जिलों में युवा खेल युवा खेल प्रति, प्रतिभाओं को पोषित करने हेतु। अगला सवाल है, पंचामृत योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। पंचामृत योजना, इसका उद्देश्य इसका उद्देश्य गन्ने की खेती में नई नई तकनीक का प्रयोग करना है। अगला सवाल है, गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, इसे शुरू किया है झारखंड की सरकार ने। झारखंड सरकार ने इसे शुरू किया किस उद्देश्य के साथ? देखिए, शिक्षा के प्रति उत्साहित युवाओं को आर्थिक मदद पहुंचाने के लिए कम ब्याज पर 10 लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। अगला सवाल, एक पंचायत एक खेल मैदान किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? इस योजना को शुरू किया है केरल सरकार ने। इसका उद्देश्य इसका उद्देश्य प्रत्येक पंचायत में उच्च गुणवत्ता वाले खेल मैदानों की स्थापना करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुधुमई पेन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है तमिलनाडु सरकार के द्वारा। इस योजना का उद्देश्य सरकारी स्कूलों से उच्च शिक्षा संस्थानों में लड़कियों के नामांकन अनुपात को बढ़ाना है। अगला सवाल, आशीर्वाद योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है उड़ीसा सरकार के द्वारा। इसका उद्देश्य है कोविड अनाथों की शिक्षा, स्वास्थ्य और रख रखाव के लिए मदद पहुंचाना। अगला सवाल, शहवास योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है तमिलनाडु सरकार के द्वारा। इसका उद्देश्य है स्वच्छता कर्म, कर्मचारियों और उनके परिवार के सदस्यों के कल्याण को बढ़ावा देना। अगला सवाल है, मुख्यमंत्री मतहारी महतारी न्याय रथ योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा। देखिए, मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना है ना, छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा शुरू किया गया है इसे। और इसका उद्देश्य क्या है? राज्य महिला आयोग द्वारा महिलाओं के अधिकारों के बारे में जागरूकता बढ़ाना। अगला सवाल, रोजगार सेतु योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। और इस योजना का उद्देश्य प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करना उमरिया जिले की पुलिस के द्वारा। अगला सवाल, मीनदम मंजपई योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है तमिलनाडु सरकार ने। मीनदम मंजपई योजना। इस योजना का उद्देश्य है प्लास्टिक के थैलियों को सीमित कर कपड़े के थैलों को बढ़ावा देना है। अगला सवाल है, आत्मनिर्भर कृषि बागवानी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है अरुणाचल प्रदेश सरकार द्वारा। इस योजना का उद्देश्य कृषि बागवानी को बढ़ावा देने के लिए कृषि विभागों को साठ-साठ करोड़ रुपए दिए जाएंगे। अगला सवाल है, आसरा पेंशन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है तेलंगाना राज्य सरकार के द्वारा। आसरा पेंशन योजना उद्देश्य क्या है इसका? यह वृद्धों, विधवाओं और बीड़ी श्रमिकों के लिए पेंशन की कल्याणकारी योजना है। अगला सवाल है, मातृभूमि योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। इस योजना का उद्देश्य इसके तहत विकास कार्यों में 50% लागत का वहन सरकार द्वारा किया जाएगा। अगला सवाल, नेथन्ना बीमा योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है तेलंगाना सरकार के द्वारा। नेथन्ना बीमा योजना इसे बुनकरों के कल्याण के लिए शुरू किया गया है। अगला सवाल, महिला निधि योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है राजस्थान सरकार ने।
महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने और रोजगार के अवसर प्रदान करने हेतु। अगला सवाल, लाडली लक्ष्मी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? यह 2.0 वाली योजना है, याद रखिएगा। वैसे जितनी भी लाडली लक्ष्मी योजनाएं हैं ये सब मध्य प्रदेश सरकार लेकर आई हैं। लाडली बहना योजना, लाडली लक्ष्मी योजना। बालिकाओं को उच्च शिक्षा प्राप्त करने हेतु प्रोत्साहन करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया है ना। अगला सवाल है, चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना को। इसका उद्देश्य इसके तहत प्रत्येक परिवार को पाँच लाख का वार्षिक बीमा मिलेगा। अगला सवाल, बाल श्रमिक बाल श्रमिक विद्या योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा बाल श्रमिक विद्या योजना को। देखिए, इसके तहत आठ से 18 वर्ष की आयु के बाल श्रमिकों, अनाथों, श्रमिकों के बच्चों को स्कूली शिक्षा दी जाएगी। अगला सवाल, स्वनिर्भर नारी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है असम सरकार ने। स्वनिर्भर नारी योजना, इसका उद्देश्य यह असम में स्वदेशी बुनकरों को सशक्त बनाने की योजना है। अगला सवाल, जिवहला योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। जेल में बंद कैदियों को तीन साल से अधिक पचास हजार रुपये तक का पर्सनल लोन दिया जाएगा। अगला सवाल, चिराग योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा। इसके तहत 1.8 लाख वार्षिक से कम आय वाले परिवार के बच्चों को कक्षा दूसरी से बारहवीं तक निजी स्कूल में मुफ्त प्रवेश दिया जाएगा। अगला सवाल है, ई अधिगम योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा। इस योजना का उद्देश्य देखिएगा, इस योजना के तहत हरियाणा बोर्ड के कक्षा 10 और कक्षा 12वीं के छात्र टू जी बी इंटरनेट डेटा के साथ मुफ्त टैबलेट प्राप्त करने के पात्र होंगे। अगला सवाल, सीएम आवासीय भूमि अधिकार योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। सीएम आवासीय भूमि अधिकार योजना, इसके तहत लाभार्थी परिवार को आवास निर्माण के लिए 600 वर्ग फीट भूखंड दिया जाएगा। अगला सवाल, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा। देखिए, आर्थिक यु आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग एससी तथा एसटी के विद्यार्थियों को शिक्षा प्रदान की जाएगी मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना के तहत।
अगला सवाल है, मातृशक्ति उद्यमिता योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा। और इसका उद्देश्य, इस योजना के तहत जिन महिलाओं की पारिवारिक वार्षिक आय पाँच लाख रुपए से कम है, उन्हें वित्तीय संस्थानों के द्वारा तीन लाख तक के नरम ऋण तक पहुंच प्रदान की जाएगी। अगला सवाल, खेल नर्सरी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा। देखिए, निजी सरकारी शिक्षण संस्थानों और खेल संस्थानों में खेल नर्सरी स्थापित की जाएगी इस योजना के तहत। अगला सवाल, एक ब्लॉक एक उत्पादन योजना, एक उत्पाद योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा एक ब्लॉक एक उत्पाद योजना, है ना। इस योजना का उद्देश्य है ग्रामीण स्तर पर छोटे उद्योगों को प्रोत्साहित करने तथा ब्लॉक को औद्योगिक दृष्टि से जोड़ना है। अगला सवाल है, श्रमिक मित्र योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? इसे शुरू किया गया है दिल्ली सरकार के द्वारा। श्रमिक मित्र योजना का उद्देश्य, इसके तहत दिल्ली में सभी निर्माण श्रमिक सरकारी योजनाओं का लाभ उठा सकेंगे। चलिए अगला सवाल है, फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? इसे शुरू किया गया है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट को। इसका उद्देश्य ग्रामीण आबादी के लोगों को स्वास्थ्य की देखभाल के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों से एक डॉक्टर को प्रत्येक वार्ड में उपलब्ध कराना है। अगला सवाल है, मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? इसे शुरू किया गया है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। इस योजना का मुख्य उद्देश्य, इसके तहत राज्य सरकार एमएसएमई स्टार्टअप के लिए पचास लाख ऋणों को एक लाख प्रति वर्ष तीन प्रतिशत ब्याज सब्सिडी और अधिकतम सात वर्षों की अवधि के लिए बैंक ऋण गारंटी प्रदान करेगी। अगला सवाल है, वाईएसआर यंत्र सेवा योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? इसे शुरू किया गया है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। इस योजना का उद्देश्य किसानों को कम लागत पर कृषि में उपयोग की जाने वाली मशीनरी उपलब्ध कराना है। अगला सवाल है, उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है उत्तराखंड सरकार के द्वारा। इस योजना का उद्देश्य खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए उन्हें वित्तीय सहायता एवं परीक्षण प्रदान करना है। अगला सवाल है, मेरा घर मेरे नाम योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया? इसे शुरू किया गया है पंजाब राज्य सरकार द्वारा मेरे घर मेरे नाम योजना को। उद्देश्य, इस योजना के तहत गांवों और शहरों में लाल डोरे के भीतर आने वाले घरों में रहने वाले लोगों को मालिकाना हक दिया जाएगा। अगला सवाल है, बैक टू वर्क योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? इसे शुरू किया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा। बैक टू वर्क योजना, इसके तहत तीन वर्षों के भीतर पंद्रह हजार महिलाओं को निजी क्षेत्र में रोजगार दिया जाएगा।
अगला सवाल है, घसियारी कल्याण योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया गया है उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा। इस योजना का उद्देश्य पहाड़ी क्षेत्रों की ग्रामीण महिलाओं का बोझ कम करने के लिए पशुओं के लिए घर तक चारा उपलब्ध कराना है। अगला सवाल है, परवाज योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इस योजना को शुरू किया है जम्मू कश्मीर की सरकार ने, परवाज योजना को। देखिए, जल्दी खराब होने वाले फलों और सब्जियों को कार्गो के माध्यम से बाजार तक पहुंचाना इसका उद्देश्य। अगला सवाल, नारी को नमन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? इसे शुरू किया गया है हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वैसे सारे इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में। आप चाहो तो जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं उनका भी एक बार आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर ज़रूर उठा के देखिएगा, आपको राज्य सरकार की योजनाओं से जुड़े हुए क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देखने के लिए मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नारी को नमन योजना, इसका उद्देश्य है इसके तहत राज्य की बसों में यात्रा करने वाली महिलाओं को 50% की छूट दी जाएगी। अगला सवाल है, कुंसियम योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया? इसे शुरू किया गया है लद्दाख सरकार के द्वारा कुंसियम योजना। देखिए, विकलांग व्यक्तियों को 90% सब्सिडी पर सहायक उपकरण व तकनीक उपलब्ध कराना। अगला सवाल है, विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? इसे शुरू किया है असम सरकार ने, विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स योजना को। इसे शुरू करने का उद्देश्य है आर्थिक रूप से कमजोर विकलांग बच्चों को मुफ्त में शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए। अगला सवाल है, अरुणोदय 2.0 योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया है असम राज्य की सरकार ने। इसे शुरू करने का उद्देश्य राज्य में महिलाओं को डीबीटी के माध्यम से एक हज़ार दो सौ पचास रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। अगला सवाल, हर घर गंगाजल योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? आ, किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई यह योजना है? बिहार सरकार के द्वारा। हर घर गंगाजल योजना उद्देश्य दो हज़ार बावन की जनसंख्या को टारगेट करते हुए गंगा नदी के पानी को पाइपलाइन के जरिए राजगीर, गया, बोधगया एवं नालंदा को उपलब्ध कराना। अगला सवाल, मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? इसे शुरू किया है बिहार सरकार ने। इस योजना का उद्देश्य महिलाओं को नया रोजगार शुरू करने के लिए 10 लाख की राशि प्रदान की जाएगी। अगला सवाल है, लोक मिलनी योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है पंजाब राज्य सरकार के द्वारा। इसका उद्देश्य जनसंपर्क बढ़ाना तथा राज्य के लोगों की शिकायतों के निवारण हेतु मंच प्रदान करना। अगला सवाल, अर्न विथ लर्न स्कीम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है त्रिपुरा सरकार के द्वारा। इसका उद्देश्य, योजना का उद्देश्य उन छात्रों को उन छात्रों को नामांकित करना है जिन्होंने कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के बाद स्कूल छोड़ दिया था। उनके लिए अर्न विथ लर्न स्कीम लेकर आए हैं। अगला सवाल देखिएगा, मुख्यमंत्री मितान योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? इसे शुरू किया गया है छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री मितान योजना को। इसके तहत नागरिक घर बैठे सौ सार्वजनिक सेवाएं का लाभ उठा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीएम चा श्रमी कल्याण प्रकल्प योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? इसे शुरू किया गया है त्रिपुरा सरकार के द्वारा सीएम चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना। और इसका उद्देश्य राज्य के सात हजार चाय बागान श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए।